Hello everyone, welcome back to my channel tasty treats with Nitu में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शादियों में बनने वाले शाही गाजर के हलवे की रेसिपी, जिसे आज हम बिना मावा बिना कंडेंस मिल्क के मिनटों में बनाकर तैयार करने वाले हैं, वो भी एकदम शाही अंदाज में और सीक्रेट तरीके से। तो चलिए हम फटाफट से गाजर का हलवा बनाना शुरू करते हैं। गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ ले लिए 1 किलो गाजर। गाजर को मैंने 2 से 3 बार अच्छी तरह से वॉश करके ले लिया है। आज हम गाजर को ग्रेट करके नहीं बल्कि काट करके बनाएंगे, तो इनके ऊपर जो ये छिलका है इसे हम हटा लेंगे। गाजर के ऊपर बहुत सारे रेशे होते हैं, इस तरह से यदि हम गाजर को छील लेंगे तो वो सारे रेशे निकल जाएंगे और जब हम हलवा बनाकर खाएंगे तो वो मुंह में भी नहीं आएंगे और हलवा बहुत अच्छा लगेगा। सभी गाजर को मैंने इस तरह से साफ कर लिया है। अब हम इसके ये ऊपर नीचे का जो खराब हिस्सा है उसे निकाल लेंगे। इस तरह से गाजर को साफ करने के बाद हम इसे घिसने के लिए बैठ जाते हैं, जिसमें हमारा घंटों का समय बर्बाद हो जाता है। लेकिन आज मैं इस तरह से इसे पीस में कट कर रही हूँ, जिससे हमारा घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा और हमारा हलवा भी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने सभी गाजर को काट लिया है और इसे 1 से 2 बार फिर से पानी से धो लिया है, जिससे जो भी धूल मिट्टी गाजर में थी वो अच्छी तरह से निकल गई है। चलिए अब हम एक कुकर को गैस पर रखकर उसमें डालेंगे 3 टेबलस्पून घी। जी हाँ, इस हलवे को हम सिर्फ 3 टेबलस्पून घी में ही बहुत स्वादिष्ट बनाकर तैयार करेंगे। ये मैंने कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए, इन्हें मैं घी में डालकर फ्राई कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से थोड़ा फ्राई करके डालने से हलवे में ड्राई फ्रूट का टेस्ट बहुत ही गजब का आता है। वैसे तो गाजर का हलवा अपने आप में ही बहुत स्वादिष्ट लगता है, यह किसी ड्राई फ्रूट्स का मोहताज नहीं है। फिर भी आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। काजू और बादाम थोड़े से फ्राई हो गए तो मैं इसमें थोड़ी सी किशमिश भी डाल रही हूँ। ये सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है तो अब हम इन्हें अलग निकाल लेते हैं और इस बचे हुए घी में ही हम कटी हुई गाजर को डालेंगे। घी में हमें गाजर को 4 से 5 मिनट तक भूनना है। जी हाँ, जितना अच्छे से हम घी में गाजर को भूनेंगे उतना ही स्वादिष्ट हमारा हलवा बनकर तैयार होगा। जैसा हलवा हम शादियों में और बड़ी-बड़ी होटलों में खाते हैं, सेम वैसा ही टेस्ट और कलर हमारे हलवे में भी आने वाला है।
आप देख सकते हैं कि गाजर थोड़ा सॉफ्ट हो गई है और इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप मलाई। जी हाँ, ये घर के दूध की मलाई है, इसे डाल लेंगे। इसमें हम दूध कम यूज़ करेंगे। 1/3 कप इतना ही मैंने दूध लिया है और इसे भी डाल लेते हैं। मलाई डालने से हलवे को ज़्यादा देर तक पकाना नहीं पड़ेगा और न ही इस हलवे का कलर चेंज होगा। सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम 3 विसल आने तक हलवे को कुक कर लेंगे। इस तरह से विसल को हटा करके फिर ढक्कन को बंद करना है और इसके बाद विसल को लगा लेना है। चलिए फ्रेंड्स, जब तक कुकर में सीटी लग रही है तब तक हम आगे की प्रोसेस को फॉलो कर लेते हैं, जिससे हमारा टाइम बचेगा। यहाँ मैं छेना बनाने के लिए ले रही हूँ आधा लीटर दूध। इस दूध को बॉईल आने तक गर्म कर लेना है। आज इस गाजर के हलवे को मैं छेना डालकर बना रही हूँ, जिससे ये बिल्कुल हलवाइयों जैसा बनेगा। दूध में उबाल आ गया है तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और दूध को थोड़ा ठंडा करेंगे। फ्रेंड्स, हमेशा इस बात का ध्यान रहे कि जब भी आप छेना बना रहे हो तो गरम-गरम दूध में नींबू या विनेगर नहीं डालें। दूध जब थोड़ा ठंडा हो जाए तभी उसमें विनेगर या नींबू डालकर फाड़े। ये लीजिए, दूध थोड़ा ठंडा हो गया है। अब इसमें से स्टीम निकलना भी बंद हो गया है। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच नींबू का रस लिया था और उसमें थोड़ा सा पानी मिला लिया है। फिर इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके दूध में डालते जाए और चम्मच से चलाते जाएं। ये लीजिए, हमारे दूध में से पानी और छेना अलग-अलग हो गए हैं। तो अब हम इस छेने को छान करके अलग निकाल लेंगे और इसे 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लेना है, जिससे इसके अंदर की खटास अच्छी तरह से निकल जाएगी। लीजिए, हमारा छेना बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम फिर से गैस की तरफ चलते हैं। कुकर में भी 3 विसल आ गई है तो अब आँच को मीडियम कर देंगे और इसे 5 मिनट तक और पकने देंगे। 5 मिनट के बाद हमें गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और कुकर के प्रेशर को रिलीज़ होने देना है। कुकर का प्रेशर अच्छी तरह से रिलीज़ हो गया है तो अब हम ढक्कन को हटाकर देखेंगे। गाजर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है, लेकिन इसमें अभी भी थोड़ा-थोड़ा दूध बचा है। इस दूध को हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब हमें गाजर को अच्छी तरह से मैश करना है। मैं इस तरह से स्पैचुला से इसे मैश कर रही हूँ।
आप इसकी जगह इस तरह की एक विसल ले ले और इससे भी मिक्स कर सकते हैं। इस तरह से आप मिक्स करेंगे तो यह जल्दी से मिक्स हो जाएगी। और जिस तरह से हम ग्रेट करके गाजर को हलवा बनाते हैं उसी तरह से यह हलवा भी दानेदार बनेगा। गाजर को मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है, तो अब हम इसे फिर से गैस के ऊपर रखेंगे। हमने जिस दूध को अलग निकाल के रखा था उसे फिर से डाल देंगे और पका लेंगे, जिससे हमारी गाजर और भी रिच हो जाएगी। इसमें अब हम डालेंगे 6 से 7 केसर के धागे, जिससे हमारे गाजर के हलवे में नेचुरली कलर आ जाएगा और हमें कोई भी दूसरा फूड कलर डालने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, 3 से 4 मिनट में ही हमारा हलवा ड्राई होने लग गया है। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे शुगर। यहाँ मैंने 1 कप शुगर ले लिए। ये मैं एक ही साथ में पूरी नहीं डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके शुगर को डालूंगी और इसे चलाती रहूँगी। जब एक बार की शुगर का पानी ड्राई हो जाएगा तब हम फिर से थोड़ी और शुगर डालेंगे और फिर से चलाएंगे। ऐसा करने से हमारे हलवे में बहुत अच्छा कलर आएगा। सारी शुगर को मैंने डाल दिया है। अब इसे भी 2 से 3 मिनट तक और पकने देंगे, जिससे जो भी शुगर पानी रिलीज़ करेगी वह अच्छी तरह से पक जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम मस्त कलर आ गया है हमारे गाजर के हलवे में। ये देखते ही लग रहा है ना एकदम हलवाइयों जैसा। इस स्टेज पर हम डालेंगे फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर और जो छेना अभी हमने तैयार करके रखा था उसे भी डाल लेंगे और इसे 3 से 4 मिनट तक और पकने देंगे। हमारा हलवा बन करके हो गया है तैयार। तो अब हम इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को अलग रख देंगे गार्निश करने के लिए। इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब कर देंगे गैस के फ्लेम को बंद और हलवे को करेंगे सर्व। गर्मा गर्म हलवा खाइए और एंजॉय कीजिए। यकीन मानिए, एक बार आप भी इस तरह से हलवा बनाकर खा लोगे तो बार बार इसी तरह से हलवा बनाने का मन करेगा। मैंने बचे हुए ड्राई फ्रूट से हलवे को गार्निश कर लिया है। आप अपनी पसंद से किसी भी चीज़ से हलवे को गार्निश कर सकते हो। हर बार की तरह आज की रेसिपी भी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, सी you.